Hello everyone, my name is doctor Ashish Shrivastava और आज का लेक्चर आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे cell cycle and division chapter से कुछ important numerical questions. Previous year examination में आपने देखा है कि cell cycle and division chapter से बहुत सारे न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आते रहते हैं और जितने भी क्वेश्चंस इस चैप्टर से आ सकते हैं उनको मैंने सिक्स इंपॉर्टेंट पैटर्न में डिवाइड कर दिया है। यानी कि बहुत सिंपल तरीका अब आप समझ सकते हैं कि इस चैप्टर से जितने भी न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, जितनी भी वैरायटी के न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, उनको हमने सिक्स पैटर्न में डिवाइड कर दिया और उसके बाहर से आपसे कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। अगर आप एक एक करके इन पैटर्न को स्टडी कर लेते हैं और इन पैटर्न के अंतर्गत आने वाले न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को समझ लेते हैं तो फिर आप कभी भी इस चैप्टर से आने वाले न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को लेकर परेशान नहीं होंगे, ये मेरा सोचना है। तो आपको क्या करना है, आपको इस लेक्चर को बिना स्किप किए आखिरी तक देखना है और एक एक पैटर्न को जब मैं आपको समझाऊंगा एग्जाम्पल के साथ, तब आपको बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करना है। तो पहले नंबर पैटर्न पर हम आते हैं और फर्स्ट पैटर्न में कैसे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। आपसे पूछा जा सकता है कि how many mitotic divisions are required to produce hundred cells from a single cell. इसको मैं सिंप्लीफाइड कर देता हूं। आपको बताना है कि अगर एक सिंगल सेल अपना Mitosis डिवीजन करती है कई बार और वो हंड्रेड सेल्स को प्रोड्यूस करती है, तो उसे हंड्रेड सेल प्रोड्यूस करने के लिए कितने बार अपना Mitosis डिवीजन करना होगा, कितने बार अपना समसूत्री विभाजन करना होगा। यहां पर आपको बस एक चीज का ध्यान रखना है कि आपको माइटोटिक डिवीजन कितने रिक्वायर्ड होंगे, ये क्वेश्चन में पूछा गया है, ना कि ये पूछा गया है कि कितने number of mitotic generations required होंगी। मैंने देखा है कि बहुत सारे नेट में ऐसे, नेट पर, यूट्यूब पर ऐसे लेक्चर्स डले हुए हैं जिसमें जब पूछा जाता है कि एक सेल अपना कितने बार Mitosis डिवीजन करेगी कि वो हंड्रेड सेल प्रोड्यूस करे या वो वन ट्वेंटी एट सेल्स प्रोड्यूस करे, तो वहां पर नंबर ऑफ माइटोटिक डिवीजन निकालने की जगह जो टीचर्स हैं वो माइटोटिक जनरेशंस को कैलकुलेट करते हैं। और ये चीज देखिए यहां पर थोड़ी सी गलत हो जाती है, क्योंकि माइटोटिक डिवीजन एक अलग चीज है और माइटोटिक जनरेशन एक अलग चीज है। इस चीज का आपको विशेष ध्यान रखना है। तो आपको चार ऑप्शंस में दे देता हूं। ऑप्शन नंबर ए है 99, ऑप्शन बी है 50, ऑप्शन सी है 25 और ऑप्शन डी है आपका 7। अब ऐसे क्वेश्चंस को हम कैसे सॉल्व करें? ऑब्वियसली मैं एक फॉर्मूला आपको दे सकता हूं जिससे आप इजीली इस क्वेश्चन को 20 सेकंड के अंदर, 10 सेकंड के अंदर सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन उस फॉर्मूला को आप कैसे याद रखेंगे इसके पीछे का प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट मैं आपको समझा देता हूं।
मान लीजिए ये एक सिंगल सोमेटिक सेल है जो एक बार अपना माइटोटिक डिवीजन करके दो इक्वल आइडेंटिकल डॉटर सेल्स को प्रोड्यूस करती है। वन टाइम MITOSIS किया, दो डॉटर सेल्स को प्रोड्यूस किया। जैसे ही ये सेल अपना MITOSIS कंप्लीट करेगी, दो डॉटर सेल्स में खुद को डिवाइड कर देगी, तो ये सेल क्या हो चुकी होगी, खत्म। अब आप इसको काउंट नहीं करेंगे। तो आपने अभी क्या सीखा, एक बार MITOSIS करने से दो डॉटर सेल प्रोड्यूस होती हैं। अब ये दोनों डॉटर सेल सेपरेटली अलग-अलग अपना MITOSIS डिवीजन जब करेंगी तो ये अगेन दो दो डॉटर सेल्स को प्रोड्यूस करेंगी। तो इस सेल्स ने जब अपने आप को माइटोटिकली डिवाइड किया, ये सेल खत्म हो गई और ये डिवाइड हो गई कितनी डॉटर सेल्स में, दो डॉटर सेल्स में। नंबर ऑफ माइटोटिक डिवीजन कितने हो गए टोटल, दो। सिमिलरली इस सेल ने भी अपने आप को माइटोटिकली डिवाइड किया दो डॉटर सेल में और ये सेल अपने आप को खत्म कर लेगी क्योंकि यही डिवाइड हो रही है डॉटर सेल्स में। Total number of mitotic division कितने हो जाते हैं, थ्री। तो देखिए एक माइटोटिक डिवीजन होने पर दो सेल प्रोड्यूस हुई, तीन माइटोटिक डिवीजन होने पर चार सेल्स प्रोड्यूस हो रही हैं और अब ये चारों सेल अपना जब अलग-अलग सेपरेटली MITOSIS करेंगी तो ये भी दो दो सेल्स को प्रोड्यूस करेंगी, कुछ इस तरीके से। इस सेल ने अपने आप को माइटोटिकली डिवाइड किया दो डॉटर सेल्स में, ये सेल खत्म हो गई, नंबर ऑफ माइटोटिक डिवीजन हो जाते हैं फोर। सिमिलरली इसने भी अपने आप को माइटोटिकली डिवाइड किया दो आइडेंटिकल डॉटर सेल में, total number of mitotic division five, six और यहां पर मैं लिख सकता हूं सेवन। तो अभी तक हमें यह शिक्षा मिली कि अगर दो सेल बन रही हैं तो एक MITOSIS हो रहा है, अगर चार सेल्स प्रोड्यूस हो रही हैं तो तीन बार आपको माइटोटिकली डिवाइड करना पड़ रहा है। अगर आठ सेल्स बन रही हैं, देखिए one two three four five six seven eight, अगर आठ सेल्स बन रही है तो टोटल कितने बार MITOSIS करना पड़ रहा है आपको, सात बार। तो मैं कह सकता हूं कि आपको एक सेल से जितनी भी नंबर ऑफ सेल्स को प्रोड्यूस करना है, अगर वो नंबर ऑफ सेल्स एक्स है, जो नंबर ऑफ सेल्स आपको प्रोड्यूस करना है अगर वो क्या है एक्स, तो एक्स माइनस वन अगर आप कर देते हैं तो आपको मालूम चल जाएगा कितने number of mitotic division required होंगे। यानी कि हम एक सिंपल सा फॉर्मूला बना सकते हैं। Number of mitotic division required अगर हम एन से रिप्रेजेंट करें और टोटल नंबर ऑफ सेल्स जो प्रोड्यूस हो रही हैं फ्रॉम द सिंगल सेल उसको हम एक्स से रिप्रेजेंट करें तो हम फॉर्मूला लिख सकते हैं n is equal x minus one. और बड़ा सिंपल हो गया, n is equal x minus one. अब वैल्यू को आप पुट कर दीजिए, x की वैल्यू क्या है यहां पर हंड्रेड, क्योंकि आपको हंड्रेड सेल प्रोड्यूस करना है from a single cell. hundred minus one कर दीजिए, n is equal आ जाएगा आपका नाइनटी नाइन और इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नाइनटी नाइन। अब आपसे कुछ भी पूछा जाता है, आपसे पूछा जाता है अगर आपको 200 सेल्स को प्रोड्यूस करना है from a single cell mitotically तो कितने number of mitosis division required होंगे, आंसर होगा 199। 256 सेल्स को प्रोड्यूस करना है तो 257। इस तरीके से आप आसानी से नंबर ऑफ माइटोटिक डिवीजन कितने रिक्वायर्ड होंगे x number of cells को प्रोड्यूस करने के लिए n is equal x minus one इस फॉर्मूला से सॉल्व कर सकते हैं। यहां पर मैंने आपसे एक चीज इनिशियली बोली थी कि माइटोटिक जनरेशन एक अलग चीज है, इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आपको यह गलती नहीं। चलिए अब हम बात करेंगे पैटर्न नंबर टू की। देखिए पैटर्न नंबर टू में कैसे क्वेश्चन आएंगे। पैटर्न नंबर टू में क्वेश्चन आएंगे how many mitotic generation are required to produce 128 cells from a single cell. अब प्रीवियस पैटर्न में और इस पैटर्न में क्या अंतर है? देखिए पहले वाले पैटर्न में पूछा गया था माइटोटिक डिवीजन कितने रिक्वायर्ड होंगे और अब पूछा जा रहा है माइटोटिक जनरेशन कितनी रिक्वायर्ड होंगी। माइटोटिक डिवीजन अलग चीज है, माइटोटिक जनरेशन अलग चीज है। समझ लेते हैं हम इस चीज के लिए। ऐसे क्वेश्चन में आपको चार ऑप्शंस दिए जा सकते हैं, जैसे कि पहला ऑप्शन है 128, दूसरा ऑप्शन है 50, फिर 25 और फिर 7। अब ऐसे क्वेश्चंस को हम कैसे सॉल्व करेंगे समझिए आप। अभी अभी आपने देखा पैटर्न नंबर वन में कि एक सेल अपने आप को एक बार माइटोटिकली डिवाइड करके दो डॉटर सेल बनाती है, एक बार माइटोटिकली डिवाइड करके क्या बनाती है, दो डॉटर सेल बनाती है। फिर दोनों डॉटर सेल्स अगेन अपने आप को सेपरेटली माइटोटिकली डिवाइड करके चार और चार डॉटर सेल्स अपने आप को सेपरेटली माइटोटिकली डिवाइड करके आठ डॉटर सेल्स का फॉर्मेशन करती हैं। तो ये तो आपको समझ में आ गया कि आठ सेल्स को प्रोड्यूस करने में सात बार हमें MITOSIS डिवीजन कराना होगा। लेकिन माइटोटिक जनरेशन क्या चीज है ये आप देख लीजिए। यहां पर इस सेल ने जब अपने आप को माइटोटिकली डिवाइड किया दो सेल्स में, तो इन दोनों सेल्स को आप क्या कहेंगे, फर्स्ट जनरेशन। फिर इन दोनों सेल्स ने अपने आप को माइटोटिकली डिवाइड करके चार सेल्स बनाई, इनको आप क्या कहेंगे, सेकंड जनरेशन। और फिर इन चारों सेल्स ने सेपरेट MITOSIS करके अपने आप को आठ सेल्स में डिवाइड किया, तो आप इसको क्या कहेंगे, थर्ड जनरेशन। देखिए आपने मेंडल एक्सपेरिमेंट पढ़ा हुआ है, जैसे हम वहां पर वर्ड यूज करते हैं एफ टू जनरेशन करते हैं ना, तो आप क्या देखते हैं कि एफ टू जनरेशन मतलब एफ टू जनरेशन में प्रोजेनीज तो बहुत सारी बनती है, लेकिन उन सभी को आप एक सेम जनरेशन में क्या करते हैं, कंसीडर करते हैं, क्योंकि वो सेम टाइम पर प्रोड्यूस हो रही हैं। तो अल्टीमेटली मैं कह सकता हूं कि ये फर्स्ट जनरेशन है जिसमें दोनों सेल प्रोड्यूस हुई, सेकंड जनरेशन में यहां पर चार सेल्स प्रोड्यूस हुई और थर्ड जनरेशन में यहां पर आठ सेल्स प्रोड्यूस हुई। इसी तरीके से जब ये डिवीजन होता रहेगा तो जनरेशंस जो हैं वो बढ़ती जाएंगी और 128 सेल्स को प्रोड्यूस करने में आपको कितनी माइटोटिक जनरेशन की जरूरत पड़ेगी, तो 8 सेल्स को प्रोड्यूस करने में आपको 3 माइटोटिक जनरेशन की जरूरत पड़ रही है। नंबर ऑफ सेल्स 8 आपने प्रोड्यूस की तो आपको कितनी जनरेशन की जरूरत पड़ रही है, टू द पावर थ्री, क्योंकि सेल एक्सपोनेंशियली डिवाइड हो रही है, एक से दो सेल बन रही है, तो टू द पावर थ्री करके आपने आंसर निकाल लिया 8। तो ऐसा ही एक फॉर्मूला मैं आपको दे सकता हूं जिससे आप आसानी से माइटोटिक जनरेशंस को काउंट कर सकते हैं। अगर आप नंबर ऑफ माइटोटिक जनरेशन को एन से रिप्रेजेंट करें और total number of producing cells को x से रिप्रेजेंट करें तो x is equal to the power n लिखा जा सकता है। यानी कि अगर आपसे कहूं मैं कि x का मतलब है 128, तो 128 सेल्स को प्रोड्यूस करने के लिए आपको 2 के ऊपर कितने का पावर चढ़ाना होगा, तो आप बड़े आसानी से बता सकते हैं 128 सेल्स को प्रोड्यूस करने के लिए हमें 2 के ऊपर 7 का पावर लगाना होगा, क्योंकि टू द पावर सेवन का मतलब होगा 128। इसका मतलब ये हुआ कि total number of mitotic generation जो रिक्वायर्ड होंगी 128 सेल्स को प्रोड्यूस करने के लिए वो कितनी होंगी, 7। तो राइट आंसर क्या होगा, 7। चलिए थर्ड नंबर पैटर्न पर आते हैं। तीसरे पैटर्न में आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, how many mitotic sorry how many meiotic divisions are required. अब यहां पर मियोटिक की बात हो रही है, यानी कि meiosis, how many meiosis division are required to produce 200 zygote. Zygote को ही यहां पर एम्ब्रियो भी लिखा जा सकता है क्वेश्चन में, या सीड भी लिखा जा सकता है, या ऑर्गेनिज्म भी लिखा जा सकता है। तो सबसे पहले तो आप ये मान लीजिए कि जाइगोट जो है वो फर्टिलाइजेशन का प्रोडक्ट होता है। एक मेल गैमीट और एक फीमेल गैमीट जब अपना फर्टिलाइजेशन करते हैं तो एक जाइगोट प्रोड्यूस होता है, और जाइगोट ही अपना डेवलपमेंट किसमें करता है, एम्ब्रियो में। और एक एम्ब्रियो से एक सीड प्रोड्यूस होता है, और एक सीड जर्मिनेट होकर क्या बना सकता है, एक ऑर्गेनिज्म। यानी कि zygote, embryo, seeds, organism, question में कुछ भी पूछा जाए सबका मतलब यहां पर सेम होगा। 200 जाइगोट को प्रोड्यूस करने के लिए आपको कितने मियोटिक यानी कि MEIOSIS अर्धसूत्री विभाजन की जरूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले तो आप ऑप्शंस देख लीजिए, 100, 250, 400 और 125। अब ऐसे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, मान लीजिए ये एक जाइगोट है, that is the product of fertilization, तो एक मेल गैमीट होगा यानी कि स्पर्म, एक फीमेल गैमीट होगा यानी कि ओवम। जब इन दोनों के बीच में फर्टिलाइजेशन होगा तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, जाइगोट। यानी कि एक जाइगोट बनाने के लिए आपको एक स्पर्म चाहिए ही पड़ेगा और एक ओवम की जरूरत भी पड़ेगी। तो अगर मैं कहूं कि x नंबर ऑफ जाइगोट को प्रोड्यूस करने के लिए, x नंबर ऑफ जाइगोट को प्रोड्यूस करने के लिए आपको कितने स्पर्म चाहिए होंगे और कितने ओवम चाहिए होंगे, तो ऑब्वियस सी बात है x नंबर ऑफ जाइगोट को प्रोड्यूस करने के लिए आपको x नंबर में ही स्पर्म चाहिए और x नंबर में ही क्या चाहिए, ओवम। स्पर्म को प्रोड्यूस करने वाली MEIOSIS को हम स्पर्मेटोजेनेसिस कहते हैं और ओवम प्रोड्यूस होता है जिस MEIOSIS डिवीजन से उसको हम ऊजेनेसिस कहते हैं। तो हम सभी जानते हैं कि एक MEIOSIS से यानी कि एक स्पर्मेटोजेनेसिस से चार मैच्योर स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, जबकि एक ऊजेनेसिस की प्रोसेस से चार ओवम नहीं बनते, बल्कि एक ही मैच्योर ओवम का फॉर्मेशन होता है। थ्री पोलर बॉडीज बनती हैं जो डीजेनरेट हो जाती हैं, वो फर्टिलाइजेशन में पार्टिसिपेट नहीं करती, चाहे मैं एनिमल्स की बात करूं जूलॉजी में, या फिर मैं प्लांट्स की बात करूं बॉटनी में, तो मैं कह सकता हूं कि एक्स नंबर ऑफ जाइगोट को प्रोड्यूस करने के लिए कितने नंबर ऑफ स्पर्मेटोजेनेसिस की जरूरत पड़ेगी, एक्स वाई फोर, और कितने नंबर ऑफ ऊजेनेसिस की जरूरत पड़ेगी, तो आप लिखेंगे एक्स। ये कैसे मैंने लिख दिया, फॉर एग्जांपल अगर आपको चार जाइगोट बनाना है तो आपको चार स्पर्म की जरूरत पड़ेगी, तो चार बार चार स्पर्म को बनाने के लिए कितने बार आपको स्पर्मेटोजेनेसिस कराना होगा, ओनली सिंगल टाइम। तो x की वैल्यू अगर मैं फोर लिख दूं तो four by four is equal क्या आ जाता है, वन, यानी कि एक स्पर्मेटोजेनेसिस से चार स्पर्म प्रोड्यूस हो जाएंगे जो चार जाइगोट बनाने में पार्टिसिपेट करेंगे। लेकिन एक ऊजेनेसिस से क्योंकि एक ही मैच्योर ओवम बन रहा है इसलिए आपको चार बार ऊजेनेसिस कराना होगा चार मैच्योर ओवम को बनाने के लिए, तब जाकर वो चार जाइगोट बनाने में पार्टिसिपेट कर पाएंगे। तो X Y four spermatogenesis required होगा for the formation of sperm and X number of आपको क्या रिक्वायर्ड होंगे, oogenesis for the formation of X zygote. यानी कि अब मैं सिंपल तरीके से एक फॉर्मूला लिख सकता हूं, number of meiotic division required को मैं एन से अगर रिप्रेजेंट करूं for producing X number of zygote, तो मैं लिख सकता हूं N is equal X Y four plus X, X Y four for number of spermatogenesis and plus X का मतलब क्या हुआ, नंबर ऑफ ऊजेनेसिस, क्योंकि आपको स्पर्मेटोजेनेसिस कितने लगेंगे, ऊजेनेसिस कितने लगेंगे, इनका सम टोटल करने पर ही आप बता पाएंगे total number of meiotic division कितने रिक्वायर्ड होंगे एक्स नंबर ऑफ जाइगोट को प्रोड्यूस करने के लिए। तो चलिए मैं वैल्यू पुट कर देता हूं। क्वेश्चन में दो सौ आपको जाइगोट प्रोड्यूस करना है, तो two hundred by four plus two hundred, answer क्या आ जाएगा, fifty plus two hundred is equal two fifty, यानी कि टोटल दो सौ पचास MEIOSIS डिवीजन रिक्वायर्ड होंगे आपको दो सौ जाइगोट या एम्ब्रियो बनाने के लिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, टू फिफ्टी। टू फिफ्टी इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा बच्चों, राइट आंसर। चलिए अगले पैटर्न पर आते हैं, pattern number four. What will be the number of chromosome and amount of DNA respectively in a diploid cell undergoing mito undergoing meiotic division at the end of meiosis one? देखिए एक सेल है जो डिप्लॉइड है, हम सभी जानते हैं कि MEIOSIS डिवीजन में हमेशा डिप्लॉइड सेल ही पार्टिसिपेट करती हैं। डिप्लॉइड सेल यानी टू एन सेल जिसके पास क्रोमोसोम्स पेयर में होते हैं। तो एक डिप्लॉइड सेल है जो MEIOSIS डिवीजन में पार्टिसिपेट कर रही है और वो जब MEIOSIS वन को खत्म कर देगी तब एक सेल के पास नंबर ऑफ क्रोमोसोम और अमाउंट ऑफ डीएनए रिस्पेक्टिवली कितना होगा। चार ऑप्शंस आपको दिए गए, N and C, option B है N and two C, option C है two N and two C और ऑप्शन डी है आपका two N and four C. तो सबसे पहले ये एन और सी का मतलब आपको पता होना चाहिए। एन का मतलब होता है haploid set of chromosome, clear. अगर एक डिप्लॉइड सेल है तो उसके पास टू एन क्रोमोसोम्स होंगे, ऑब्वियस सी बात है। और सी का मतलब होगा यहां पर अमाउंट ऑफ डीएनए, यानी कि एक सेल जो हैप्लॉइड है उसमें टोटल जितना भी अमाउंट ऑफ डीएनए होगा उसको आप सी से रिप्रेजेंट करते हैं। अगर कोई सेल डिप्लॉइड है, अगर कोई सेल डिप्लॉइड है, उसके पास क्रोमोसोम्स पेयर में है, तो उसके पास अमाउंट ऑफ डीएनए क्या हो जाएगा, टू सी, क्रोमोसोम टू एन और अमाउंट ऑफ डीएनए क्या हो जाएगा, टू सी। अब मान लीजिए एक सेल जिसके पास इनिशियली क्रोमोसोम नंबर टू एन है और अमाउंट ऑफ डीएनए टू सी है, क्योंकि वो डिप्लॉइड सेल है। अब वो MEIOSIS वन में, MEIOSIS वन को जब कंप्लीट कर चुकी होगी तो उसके पास टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम और अमाउंट ऑफ डीएनए क्या होगा, ये हम कैसे मालूम करेंगे। देखिए, हम सभी जानते हैं कि इंटरफेज स्टेज के बाद ही MEIOSIS वन स्टार्ट होती है और इंटरफेज की जो एस फेज होती है, इंटरफेज में जो एस फेज होती है, ये एक ऐसी फेज है जिसमें डीएनए का रेप्लिकेशन होता है। तो इंटरफेज के कंप्लीट होने के बाद आप देखेंगे कि कोई भी एक होमोलोगस क्रोमोसोम का जो पेयर है वो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। इसमें खास बात यह है कि ईच क्रोमोसोम हैज टू क्रोमैटिड। इस क्रोमोसोम के पास भी दो क्रोमैटिड है, इसके पास भी दो क्रोमैटिड हैं। वैसे तो इंटरफेज स्टेज में आपको क्रोमोसोम नहीं दिखाई देते क्योंकि न्यूक्लियस के अंदर क्रोमैटिन का नेटवर्क आपको दिखाई देता है, लेकिन कंसीडर्ड कीजिए कि इंटरफेज के जस्ट खत्म होने पर अगर क्रोमोसोम कंडेंस हो जाएं, तब उस कंडीशन में क्रोमोसोम कैसे दिखाई देंगे, तो एक क्रोमोसोम पर दो क्रोमैटिड होंगे, क्योंकि डीएनए के रेप्लिकेशन होने की वजह से जो डीएनए इस क्रोमोसोम के इस क्रोमैटिड में था वो रेप्लिकेट हो गया है और एक क्रोमोसोम के पास अब एक की जगह कितने क्रोमैटिड हो जाएंगे, दो क्रोमैटिड हो जाएंगे। तो आफ्टर इंटरफेज अगर मैं कहूं तो सेल के पास डीएनए का अमाउंट तो फोर सी हो जाएगा, क्योंकि रेप्लिकेशन से डीएनए का अमाउंट क्या हो जाएगा, डबल, पर नंबर ऑफ क्रोमोसोम वही रहेंगे जो जीवन फेज में थे, यानी कि टू एन, क्योंकि क्रोमोसोम्स के नंबर हम सेंट्रोमियर के नंबर्स के साथ काउंट करते हैं, यानी कि क्रोमोसोम के नंबर हम सेंट्रोमियर के नंबर के बेसिस पर काउंट करते हैं, ना कि क्रोमैटिड के बेसिस पर। ये मैंने आपको पहले किसी लेक्चर में बताया है। तो अगर मैं कहूं यहां पर दो क्रोमोसोम है तो मैंने दो नंबर में क्यों काउंट किए, क्योंकि दो ही सेंट्रोमियर हैं। क्रोमोसोम के नंबर सेंट्रोमियर के नंबर से काउंट किए जाते हैं। देखिए बीच में जो आपको दिख रहा है ना बटन जैसा स्ट्रक्चर, इसको हम सेंट्रोमियर कहते हैं, जहां पर एक क्रोमोसोम की दोनों क्रोमैटिड आपस में ज्वाइन होती हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं after interphase number of chromosome two N है और अमाउंट ऑफ डीएनए क्या है, फोर सी। चलिए आगे बढ़ते हैं, मेटाफेज वन की बात करें। MEIOSIS वन में जब मेटाफेज वन स्टेज आएगी तो हम सभी जानते हैं मेटाफेज वो स्टेज होती है इसमें क्रोमोसोम इक्वेटोरियल प्लेन पर अपने आप को अरेंज कर देते हैं, यानी कि इक्वेटर के ऊपर नीचे बाइवैलेंट यानी कि होमोलोगस पेयर ऑफ क्रोमोसोम अपने आप को अरेंज कर देते हैं कुछ इस तरीके से। तो ये देखिए एक होमोलोगस क्रोमोसोम का पेयर है जो ऊपर और नीचे इक्वेटर के ऊपर नीचे क्या हो जाता है, अरेंज हो जाता है मेटाफेज वन में। और MEIOSIS वन की मेटाफेज वन में क्रोमोसोम के इक्वेटोरियल प्लेन पर अरेंज होने की वजह से ही तो ये होता है कि एनाफेज वन में क्रोमोसोम के सेंट्रोमियर का डुप्लीकेशन नहीं हो पाता, यानी कि क्रोमोसोम का सेंट्रोमियर डिवाइड नहीं होता।
That is the reason कि MEIOSIS वन में कभी क्रोमोसोम्स के नंबर डबल नहीं होते हैं, बल्कि जो पेरेंटल सेल है उससे हाफ हो जाते हैं, आधे हो जाते हैं। अब आप देखेंगे कि मेटाफेज वन में क्रोमोसोम के नंबर टू एन ही रहेंगे और अमाउंट ऑफ डीएनए फोर सी हो जाएगा। जैसे ही एनाफेज वन कंप्लीट होगी, आप देखते हैं एनाफेज वन में क्या होगा, जो क्रोमोसोम्स है उनको सेंट्रोसोम जो होंगे वो पुल करेंगे अपोजिट पोल पर। देखिए ये सेंट्रोसोम है जो अपोजिट पोल पर क्रोमोसोम को क्या करते हैं, पुल करते हैं। तो एक पेयर ऑफ क्रोमोसोम में से एक क्रोमोसोम इस पोल पर और एक इस पोल पर क्या हो जाता है, पुल हो जाएगा। और आफ्टर कंप्लीशन ऑफ MEIOSIS वन, जैसे ही MEIOSIS वन कंप्लीट होगी यानी कि टीलोफेज वन कंप्लीट हो जाएगी, दो डॉटर सेल्स बन जाएंगी, एक क्रोमोसोम एक डॉटर सेल में चला जाएगा, दूसरा क्रोमोसोम दूसरी डॉटर सेल में चला जाएगा, इस तरीके से। तो आफ्टर MEIOSIS वन आप देखेंगे नंबर ऑफ क्रोमोसोम हाफ हो जाएंगे यानी कि एन पर अमाउंट ऑफ डीएनए क्या रहेगा, टू सी, फोर सी से क्या हो गया टू सी। तो इसका कारण क्या है, क्योंकि देखिए एक क्रोमोसोम के पास दो क्रोमेटिड है, इसलिए जो अमाउंट ऑफ डीएनए इसमें था, इस क्रोमेटिड में था, वही रेप्लिकेटेड होकर इसमें आ गया, इसलिए अमाउंट ऑफ डीएनए टू सी रहेगा, लेकिन नंबर ऑफ क्रोमोसोम क्या हो जाएंगे, हाफ हो जाएंगे। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा that is N and two C, यानी कि ऑप्शन बी। क्लियर है? तो दो चीजें यहां पर आपको ऐसे क्वेश्चन में याद रखना है कि MEIOSIS वन हमेशा जब भी होती है तो क्रोमोसोम्स के नंबर एनाफेज वन में कभी भी डबल नहीं होते हैं, बल्कि अपोजिट पोल पर एक एक क्रोमोसोम पुल कर दिया जाता है पेयर ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम में से। इस वजह से जो टीलोफेज वन के कंप्लीट होने पर डॉटर सेल्स बनती है उनमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम हाफ हो जाते हैं, पर amount of DNA parental cell के इक्वल रहता है, क्योंकि फोर सी से टू सी और टू सी इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाता है अमाउंट ऑफ डीएनए। चलिए आगे बढ़ते हैं, pattern number five. Pattern number five में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, what will be the number of chromosome and amount of DNA respectively in a diploid cell undergoing mitotic division. ध्यान दीजिए समसूत्री विभाजन की बात हो रही है, at the end of S phase of interphase. तो एक सेल है जो डिप्लॉइड है, टू एन सेल है, जिसके पास अमाउंट ऑफ डीएनए इनिशियली क्या होगा, टू सी, और वो सेल Mitosis डिवीजन में पार्टिसिपेट करना चाहती है, कर रही है, और वो अपनी एस फेज को जब कंप्लीट कर चुकी होगी इंटरफेज में, तो उसके पास नंबर ऑफ क्रोमोसोम और अमाउंट ऑफ डीएनए क्या होगा। ये चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। समझते हैं इस कॉन्सेप्ट को। जीवन फेज में हम सभी जानते हैं कि क्रोमेटिन होगा, क्रोमोसोम तो नहीं होंगे, पर अगर मैं क्रोमेटिन को कंडेंस करके क्रोमोसोम बना दूं तो आपको इस तरीके से पेयर ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम दिखाई देंगे, जिनके पास नंबर ऑफ क्रोमेटिड एक ही होगा, क्योंकि अभी डीएनए का रेप्लिकेशन नहीं हुआ है। पर आफ्टर एस फेज आप देखेंगे क्रोमोसोम में डीएनए के रेप्लिकेशन हो जाने की वजह से या डीएनए के रेप्लिकेशन की वजह से each chromosome has two chromatid, और आप देख सकते हैं कि यहां पर नंबर ऑफ क्रोमोसोम दो थे, यहां पर भी नंबर ऑफ क्रोमोसोम दो होंगे, यानी कि अगर यहां पर टू एन थे तो यहां पर भी टू एन होंगे, लेकिन अगर अमाउंट ऑफ डीएनए यहां पर टू सी था तो यहां पर क्या हो जाएगा, four C due to replication of DNA at S phase of interphase. Ultimately after the S phase amount of DNA होगा फोर सी और नंबर ऑफ क्रोमोसोम होंगे टू एन। तो राइट आंसर होगा आपका two N and four C, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। चलिए पैटर्न नंबर सिक्स पर आते हैं। पैटर्न नंबर सिक्स में जो क्वेश्चन आते हैं वो थोड़े से अजीबोगरीब होते हैं। आपसे पूछा जाएगा कि एक सेल MITOSIS यानी कि समसूत्री विभाजन करती है एक मिनट में, तो MITOSIS करने में एक सेल को कितना समय लगता है? एक मिनट का समय लगता है। एक सेल एक मिनट में अपना MITOSIS करके दो डॉटर सेल्स बना लेती है। अब मान लीजिए कि सेल्स किसी कल्चर ट्यूब में ग्रो कर रही है और वो उस कल्चर ट्यूब का वन एट पार्ट को फिल्ड कर देती है ट्वेंटी मिनट्स में। एक कल्चर ट्यूब है जिसमें आपने एक सेल को डाला, वो एक सेल एक मिनट में अपने आप को डिवाइड करके दो सेल बना लेती है। इस तरीके से वो अपना डिवीजन करती जाती है, करती जाती है और 20 मिनट में कल्चर ट्यूब को वन एट फिल्ड कर देती है। तो कल्चर ट्यूब को कंप्लीटली फिल्ड होने में कितना समय लगेगा? ऐसे क्वेश्चन में आप एक कॉन्सेप्ट हमेशा याद रखिए। एक बैंक का एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूं। एक मान लीजिए बैंक है जो आपका पैसा एक दिन में डबल कर देता है। एक बैंक है जो आपका पैसा एक दिन में डबल कर देता है। आप एक रुपए जमा करेंगे तो वो दो रुपए कर देगा, अगर आप दो रुपए जमा करेंगे तो वो चार रुपए कर देगा, अगर आप एक लाख रुपए उस बैंक में जमा करेंगे तो वो दो लाख रुपए बना देगा, दो करेंगे तो चार लाख बना देगा। ऐसे क्वेश्चन इसी प्रकार के कॉन्सेप्ट पर बेस्ड होते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि हमारी जो सेल हैं वो माइटोटिकली जब डिवाइड होती हैं तो वो एक्सपोनेंशियली ग्रो करती हैं, वो नंबर्स में एक्सपोनेंशियली ग्रो करती हैं। चलिए ऐसे क्वेश्चंस में आपको ऑप्शंस क्या दिए जा सकते हैं, 60 मिनट, 23 मिनट, 21 मिनट, 80 मिनट। सबसे पहले हम कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं। ये मान लीजिए एक कल्चर ट्यूब है, इस कल्चर ट्यूब में आपने मान लीजिए एक सेल को रख दिया है जो एक मिनट में अपने आप को एक से दो में डिवाइड कर लेती है। अब ये सेल टोटल वन एट पार्ट फिल्ड करेगी 20 मिनट्स में। तो सबसे पहले तो आप समझ लीजिए कि इस कल्चर ट्यूब का इतना हिस्सा क्या माना जाएगा, वन बाई टू। इसको क्या बोलेंगे, वन बाई टू आधा। फिर वन बाई टू का आधा क्या माना जाएगा, वन बाई फोर, और वन बाई फोर का आधा क्या माना जाएगा, ये वन बाई एट। इस एक सेल ने अपने आप को माइटोटिकली डिवाइड किया टोटल ट्वेंटी मिनट्स में इस तरीके से, और ट्वेंटी मिनट में वन एट पार्ट जो है वो फिल्ड हो गया। कितने मिनट में हो गया, ट्वेंटी मिनट्स में वन एट पार्ट कल्चर ट्यूब का फिल्ड हो गया। तो हम जानते हैं कि एक रुपए बैंक में जमा करने पर दो रुपए हो जाएंगे एक दिन के अंदर, पर आप पहले से ही दो रुपए जमा करेंगे तो वो चार हो जाएंगे। तो अगर वन एट पार्ट ट्वेंटी मिनट में फिल हो चुका है तो बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि जस्ट अगले एक मिनट में ये सभी सेल्स अपने आप को एक से दो में डिवाइड कर देंगी, तो जितना भी बायोमास है ये वन एट का, वो अगले एक मिनट में कितने बायोमास को फिल्ड कर देगा, कल्चर ट्यूब के वन फोर्थ बायोमास को फिल्ड कर देगा। यानी कि जस्ट नेक्स्ट एक मिनट बाद कल्चर ट्यूब का वन फोर्थ पार्ट जो है वो फिल्ड हो चुका होगा, यानी कि 20 मिनट्स में वन एट हो रहा है तो 21 मिनट्स में जस्ट एक मिनट बाद one eight part of culture tube filled हो चुका होगा, क्योंकि सेल्स अपनी एक्सपोनेंशियली ग्रो करेंगी। एक से दो सेल बन रही हैं तो जितनी भी सेल वन एट पार्ट में है वो सभी की सभी अगले एक मिनट में अपने आप को डबल कर देंगी और कल्चर ट्यूब का वन फोर्थ पार्ट जो है वो फिल्ड हो जाएगा। अब देख सकते हैं आप यहां पर एक और चीज, 21 मिनट में इतना पार्ट फिल्ड हो चुका है, तो अगले एक मिनट में जो वन फोर्थ पार्ट में बायोमास ऑफ सेल है वो अपने आप को जस्ट डबल कर देगा और कल्चर ट्यूब का वन बाई टू पार्ट क्या हो जाएगा, फिल्ड हो जाएगा, यानी कि जस्ट 22 मिनट में कल्चर ट्यूब का वन फोर्थ पार्ट जो है वो फिल्ड हो जाएगा और अगले एक मिनट बाद पूरी कल्चर ट्यूब जो है कंप्लीटली फिल्ड हो जाएगी, यानी कि 23 मिनट्स में। तो ऐसे क्वेश्चन में आपको ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है कि 20 मिनट में वन फोर्थ कर रहा है, वन एट कर रहा है, तो आप सोचो कि 40 में वन एट करेगा, ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं है। सेल यहां पर एक्सपोनेंशियली ग्रो कर रही है, वन एट पार्ट में जितनी भी सेल्स होंगी, फॉर एग्जांपल दो मिलियन सेल है तो वो अगले ही एक मिनट में चार मिलियन सेल्स बना लेंगी, जिससे कि वन फोर्थ की जगह अब वन वन एट की जगह वन फोर्थ पार्ट कल्चर ट्यूब का क्या हो जाएगा, फिल्ड हो जाएगा, और अगले ही एक मिनट में वन बाई टू पार्ट और अगले एक मिनट में वन बाई टू पार्ट से पूरी कल्चर ट्यूब कंप्लीटली फिल्ड हो जाएगी। तो ऐसे क्वेश्चंस में आपको कुछ भी दिया जा सकता है। आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि एक सेल एक मिनट में अपने आप को डिवाइड करती है दो सेल्स में, एक कल्चर ट्यूब का वन बाई टू पार्ट चालीस मिनट में अगर फिल्ड हो रहा है उन सेल्स की ग्रोथ से, तो बताइए पूरी कल्चर ट्यूब को फिल्ड होने में कितना समय लगेगा। तो जस्ट आपको 40 में एक मिनट और जोड़ देना और आंसर हो जाएगा आपका 41 मिनट। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होना चाहिए आप समझ गए, 23 मिनट्स। क्लियर, 23 मिनट्स में कल्चर ट्यूब कंप्लीटली फिल्ड हो चुकी होगी। कॉन्सेप्ट क्या याद रखना है, बैंक वाला एग्जाम्पल याद रखना। आप अगर एक रुपए डालेंगे तो दो हो जाएंगे एक दिन में, पर आप 10 करोड़ डालेंगे तो वो 20 करोड़ हो जाएंगे। तो वन एट पार्ट जितने भी देर में फिल्ड हुआ है उसके जस्ट एक मिनट बाद आप देखेंगे वन फोर्थ पार्ट फिल्ड हो जाएगा और जस्ट एक मिनट बाद वन बाई टू और जस्ट एक मिनट बाद आपकी पूरी कल्चर ट्यूब फिल्ड हो जाएगी। तो आई होप कि आपने इन सभी छह पैटर्न को बहुत ही प्रॉपर वे में समझा होगा। आज के इस लेक्चर में बच्चों इतना ही, आगे ऐसे ही इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपसे डिस्कस करता रहूंगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर वीडियो आपको ठीक ठाक लगा है तो उसको लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। Thank you very much.